नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। भारत चीन सीमा को जोड़ने वाली सड़क पर सुमना दो में ग्लेशियर टूटा है, जिसके बाद बताया गया कि भारी बर्फबारी की वजह से ये ग्लेशियर टूटा। ग्लेशियर टूटने के बाद से ही संपर्क कट चुका है, किसी भी तरह की बातचीत संभव नहीं हो पा रही है। खबर यह भी है कि यहाँ मजदूर सड़क कटिंग के कार्य में रहते हैं। BRO के अधिकारी लगातार संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन को भी तेजी से चलाया जा रहा है, लेकिन तेज बारिश और खराब मौसम की वजह से सेंट्रल कमांड आर्मी को इस अभियान में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने भी इस घटना पर ट्वीट कर जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से हर तरह की मदद का पूरा आश्वासन दिया गया है। ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने नीति घाटी के सुमना में ग्लेशियर टूटने की सूचना का तत्काल संज्ञान लिया। उन्होंने इस घटना को गंभीरता से लेते हुए उत्तराखंड को पूरी मदद देने का आश्वासन दिया है और आईटीबीपी को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। वहीं सीएम की तरफ से ये जानकारी भी दी गई है कि एनटीपीसी एवं अन्य परियोजनाओं में रात के समय काम रोकने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। वे नहीं चाहते कि इस घटना के बाद कोई दूसरा बड़ा हादसा हो। ग्लेशियर टूटने के बाद से ही स्थानीय लोगों काफी डरे हुए हैं और वो सदमे में हैं। उनके मन में फरवरी में चमोली में टूटे ग्लेशियर की यादें ताजा हो गई हैं। शुक्रवार को हुई इस घटना से कई गांव प्रभावित हो गए हैं और संपर्क भी बड़े स्तर पर टूटा है। मालूम हो कि इसी साल सात फरवरी को चमोली ग्लेशियर टूटने की घटना सामने आई थी। उस घटना के बाद दो सौ पाँच लोग लापता बताए गए। वहीं उनासी लोगों ने अपनी जान गंवा दी। सरकार के कई सारे विकास कार्य भी उस त्रासदी की चपेट में आए थे और आर्थिक दृष्टि से भी भारी नुकसान हो गया था। उस त्रासदी से लोग अभी उभर भी नहीं पाए थे कि अब एक और घटना ने सभी को खौफजदा कर दिया है। इलाके की संवेदनशीलता को समझते हुए एजेंसियां जल्द से जल्द मौके पर पहुंच नुकसान का जायजा लेना चाहती है, लेकिन वहां तक पहुंचने में अभी काफी समय जाने वाला है, क्योंकि सड़कों पर बर्फ जमा हुआ है और संपर्क पूरी तरह से टूट चुका है। अभी इस समय रेस्क्यू ऑपरेशन भी काफी धीमी गति से आगे बढ़ता दिख रहा है। वहीं भारतीय सेना के सेंट्रल कमांड ने कहा है कि चमोली जिले के joshimath में ग्लेशियर टूटने के बाद वहां फंसे दो सौ इक्यानवे लोगों को अब तक बचाया जा चुका है। ये घटना joshimath, मलारी, गिरथी डोबला, सुमना, रिमखिम अक्ष पर शुक्रवार के दिन शाम के करीब चार बजे घटी। बीते पांच दिनों से लगातार यहां भारी बर्फबारी और बारिश हो रही है। चार से पांच जगहों पर सड़क कट गई है। इस घटना स्थल के पास ही सेना और मजदूर के कैंप हैं जो सड़क बनाने के लिए वहां रहते हैं। तो उत्तराखंड के joshimath में ग्लेशियर टूटने से एक बार फिर से लोग दहशत में हैं, क्योंकि आसपास की नदियों का जलस्तर दो फुट से ज्यादा बढ़ गया है। किसी अन्य अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। स्थानीय एजेंसियां द्वारा हालातों का जायजा लगातार लिया जा रहा है, लेकिन इस घटना से एक बार फिर से उत्तराखंड के लोगों में दहशत ला दी है। लोग डरे हुए हैं, खौफजदा हैं। एक तरफ देश कोरोना जैसी महामारी से जूझ रहा है, वहीं इस तरह के प्राकृतिक आपदा से भी लोगों में कहीं ना कहीं डर का माहौल बना हुआ है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। इससे जुड़ी जो भी अपडेट होगी News World India लगातार आप तक पहुंचाता रहेगा।